Hello everyone, welcome to Engineers Wallah. और बहुत ही बड़ी खुशखबरी आप लोगों को देखने को मिल रही है। राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से Assistant Engineer की वैकेंसी आउट हो चुकी है और डिटेल notification आउट हो चुका है। आप सबको पता है टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज उसमें 1000 से भी ज्यादा है, 1014 वैकेंसीज हैं और जिसमें से सिविल इंजीनियरिंग की लगभग 886 वैकेंसी है। तो ये इंपॉर्टेंट, ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है क्योंकि बहुत बड़ी खुशखबरी है। 5400 ग्रेड की जो पोस्ट है, लगभग एसडीएम लेवल की जो पोस्ट, जो आरएएस की वैकेंसी की पोस्ट ग्रेड होती है, वैसा ही पे ग्रेड आपके पास इस पर्टिकुलर एग्जाम का होता है। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम होता है। तो हमें यह समझना है सर ये एग्जाम पैटर्न किस तरीके का है, इसमें क्या-क्या पूछा जाता है, इसका सिलेबस क्या है, कितनी नंबर ऑफ पोस्ट हैं और कैटेगरी वाइज कितनी पोस्ट आपके पास अवेलेबल है या फिर डिपार्टमेंट वाइज पोस्ट कितनी अवेलेबल है। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा आप लोगों के लिए। This is a complete road map of RPSC AEN, उसकी हम यहां पर बातचीत करने वाले हैं। ठीक है, ये मेरा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है। आरपीएससी या कोई भी राजस्थान एग्जाम से रिलेटेड कोई भी अगर आपको क्वेरी हो तो आप मुझे रीच आउट कर सकते हो मेरे ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पर। सर यहां पर देखो डेट ऑफ एडवर्टीजमेंट, आज ही आपको ये एडवर्टीजमेंट देखने को मिला है। ठीक है सर, आज ही आपको ये एडवर्टीजमेंट देखने को मिला है 5 अगस्त 2024 को, जैसे आप सबके पास अभी तक पहुंच चुकी होगी, पीडीएफ हर जगह सर्कुलेट हो ही रही है। उसके बाद देखो स्टार्ट ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन, तो ऑनलाइन जो एप्लीकेशन डेट है सर वो हमारे पास है 14 अगस्त 2024। मतलब आपका जो फॉर्म फिलिंग स्टार्ट होने वाली है वो फोर्टीन्थ ऑफ अगस्त से फॉर्म फिलिंग आपकी स्टार्ट हो जाएगी और लास्ट डेट टू अप्लाई जो है वो 12 सितंबर 2024 है। तो 12 सितंबर तक आप इस फॉर्म को भर सकते हो। तो फॉर्म फिलिंग डेट भी अनाउंस हो चुकी है, तो डेफिनेटली आपका एग्जाम भी सही समय रहते करवा भी दिया जाएगा। तो यहां पर सबसे पहला हमारा जो मोटिव है वो है सर फॉर्म फिलिंग करना। 14 अगस्त से स्टार्ट होगा, 12 सितंबर तक ये फॉर्म फिलिंग चलने वाला है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी, सबसे अच्छी बात है sir, total number of vacancies यहां पर 1000 से भी ज्यादा है, 1014 टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज आपको सिविल, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल की कंबाइंड देखने को मिल रही है। और सिविल इंजीनियर्स के तो चेहरे पे एक जबरदस्त खुशी आ जानी चाहिए यहां पर कि क्योंकि इन 1000 वैकेंसी में से आठ सौ छियासी, एट सिक्स एटी सिक्स वैकेंसीज जो हैं वो हमारे सिविल इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स के लिए है। तो मुझे लगता है जब भी ये वैकेंसी आती है, लास्ट ये वैकेंसी का notification 2018 में आया था, फिर 19 20 लगभग 3-4 साल चला ये पूरा पेपर, लेकिन इस बार हो सकता है कि आपका प्रोसेस थोड़ा स्पीड अप हो। ठीक है, तो ये बात ध्यान रखनी है। 886 वैकेंसीज तो सिर्फ और सिर्फ सिविल के स्टूडेंट्स के लिए है। उसके अलावा मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल के लिए भी अच्छी खासी वैकेंसी यहां पर है, जो जितनी बची हुई वैकेंसीज हमारे पास है। सर डिपार्टमेंट वाइज देख लेते हैं, तो यहां पर देखो जनरल के अंदर भी चार अलग अलग कैटेगरी है, मैं आपको बता दूंगा अभी। लेकिन अगर यहां देखोगे तो sir PHED department, public health engineering department जो हमारे पास होता है, उसमें सिविल में ही यहां पर 365 वैकेंसीज हैं। सिमिलरली कुछ वैकेंसी यहां मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल की कंबाइंड वैकेंसी है, जैसे सर यहां पर देखेंगे तो PhD AEN mechanical and electrical की यहां पर सर आपके पास 101 वैकेंसी है। Similarly PWD civil, PWD AEN civil, इसकी सर 125 वैकेंसीज आपके पास यहां पर है। पीडब्ल्यू AEN अगर मैं इलेक्ट्रिकल की बात करूं तो वहां टोटल 20 वैकेंसीज हैं। सर WRD AEN civil की बात करें तो अगेन 156 वैकेंसीज हैं टोटल। और यहां देखोगे WRD AEN अगर मैकेनिकल की बात करें तो 7, और उसके साथ साथ Panchayati Raj department, sir Panchayati Raj department AEN में भी सिविल और एग्रीकल्चर जहां दोनों आपके पास एलिजिबल होते हैं उस पोस्ट के लिए, उनके लिए लगभग सर 240 वैकेंसीज यहां पर भी है। तो कुछ वैकेंसीज कंबाइंड हैं, जैसे मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल ये कंबाइंड वैकेंसी है जो 101 वैकेंसी है। उसके अलावा ये वैकेंसी कंबाइंड है जो सिविल और एग्रीकल्चर वालों के लिए है, ठीक है। तो ये टोटल वैकेंसीज है, टोटल को समअप करोगे तो आपके पास 1014 वैकेंसी बनती है और सिविल की इसमें से 886 वैकेंसी बनती है। ये कैटेगरी वाइज मैंने आपको बता दिया यहां पर, जैसे जनरल या अनरिजर्व कैटेगरी का, एससी की क्या वैकेंसीज हैं सर, एसटी में क्या वैकेंसी है, इसके साथ साथ ओबीसी की या फिर एमबीसी की जो वैकेंसीज हमारे पास होती हैं या ईडब्ल्यूएस की जो वैकेंसीज हैं, ठीक है। तो ये सारी वैकेंसीज भी मैंने आपको बता दी है, आप यहां पर देख सकते हो, notification में भी आप लोगों ने देखा होगा। इसके अलावा आप देखो जैसे ये notification का ही कटआउट है और यहां आप देखोगे जनरल के अंदर भी चार कैटेगरी है सर, जैसे जनरल में general man, general women, widow और यहां पर सर डीवी, ठीक है, डाइवोर्स भी यहां पर हमारे पास है। तो ये चार कैटेगरी हर जगह आपके पास, जनरल, जनरल विडो, ये सारी चार चार कैटेगरीज हर एक की सब कैटेगरी के अंदर है। तो उसमें भी आपकी जो सीटें हैं वो भी अलग अलग डिवाइड कर रखी है, ठीक है। तो आपको यहां पर ये जरूर देखना है कि आपके लिए कितनी है। अगर आप जनरल मेन के अंदर आते हो तो सर अराउंड 87 वैकेंसीज आपकी पीएचडी के अंदर है। तो इस तरह की आपके डिफरेंट डिफरेंट यहां पर जो कैटेगराइजेशन किया होता है वो है, और ये पूरा चार्ट आपको यहां पर मैंने दे दिया है, पीडीएफ में आप डेफिनेटली इसको देख सकते हो। और अगर आपको ऊपर ऊपरी तौर पर देखना है तो टेबल के अंदर आप बता सकते हो कि टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज आपके पास कितनी यहां पर आ रही हैं। तो बहुत अच्छी बात है कि हर डिपार्टमेंट में सिविल वालों के लिए तो बहुत बेहतरीन वैकेंसीज हैं। पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट आपका फेवरेट रहता है, उसमें देखो 125 वैकेंसी, पीएचडी डिपार्टमेंट में तीन सौ पैंसठ वैकेंसीज हैं, बहुत ही बढ़िया जबरदस्त वैकेंसी है सर यहां पर आप लोगों के लिए। आगे आ जाओ सर नेक्स्ट, अगर इस एग्जाम पैटर्न की बात करें, इस पर्टिकुलर एग्जाम के अंदर सबको पता है सर इसमें तीन स्टेजेस के अंदर आपका पेपर होने वाला है। पहला आपका प्रीलिम्स रहेगा, दूसरा सर मेंस एग्जाम रहेगा और तीसरा आपका इंटरव्यू रहने वाला है। अब ध्यान से समझना, यहां पर प्रीलिमिनरी एग्जाम की अगर बात करें तो प्रीलिमिनरी एग्जाम सर आपके पास 400 मार्क्स का रहने वाला है, जिसके अंदर दो पेपर होंगे। एक पेपर आपका होगा जो नॉन टेक्निकल होगा और एक पेपर आपका टेक्निकल होगा। नॉन टेक्निकल पेपर में राजस्थान जीके, इकोनॉमिक्स, जो ज्योग्राफी, हिस्ट्री, कल्चर, ये सब पूछा जाता है जो राजस्थान से रिलेटेड है, और इंडिया लेवल का भी कुछ पोर्शन वहां पर पूछा जाता है। वो मिला के सर आपका 200 मार्क्स का रहता है। उसके साथ साथ आपका जो टेक्निकल है वो भी 200 मार्क्स का रहता है। तो दो पेपर आपके पास यहां पर होंगे प्रिलिमिनरी एग्जाम के अंदर। लेकिन अच्छी बात यहां पर यह है कि प्रिलिमिनरी एग्जाम जो होता है वो सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का आपको देखने को मिलता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। तो आपको बस यहां पर क्वालिफाई करना है। अभी आगे बताऊंगा किस तरीके से आपको इसको स्ट्रेटजाइज करना चाहिए, कैसे आपको तैयारी करनी चाहिए।
सिमिलरली मेंस एग्जाम की बात करोगे तो सर मेंस एग्जाम यहां पर 600 मार्क्स का होता है, मतलब टोटल चार पेपर यहां पर आपके पास होंगे मेंस एग्जाम के अंदर। एक पेपर होगा सर हिंदी का जो कि 100 मार्क्स का है, दूसरा paper social aspect of engineering का जो कि आपका 100 मार्क्स का है, और दो आपके सब्जेक्ट के पेपर होंगे 200-200 मार्क्स के। ये कंप्लीट ऑफलाइन पैटर्न ही रहने वाला है, ठीक है। ये प्रीलिम्स एग्जाम भी ऑफलाइन होगा आपके, ये भी मेंस एग्जाम जो है सब्जेक्टिव जिसमें आपको रिटर्न लिखना पड़ेगा, कन्वेंशनल लिखना पड़ेगा, डिटेल में लिखना पड़ेगा सर, वो भी आपका ऑफलाइन ही होगा। और फिर इंटरव्यू आपके पास यहां पर होता है, ठीक है, जो 72 मार्क्स का आपका इंटरव्यू रहने वाला है, जो कि ऑब्वियसली इसकी एक ही लोकेशन है, आरपीएससी हेडक्वार्टर अजमेर के अंदर, वहां पर आपका आएगा। अगर आप सिलेक्ट हो जाते हो तो वहां पर आप यहां इंटरव्यू देने जाओगे, 72 मार्क्स का इंटरव्यू आपके पास रहता है। तो 600, 400, 72, 1072 नंबर का टोटल आपकी जो है मार्क्स रहने वाले हैं, इसी से मेरिट आपकी निकलती है। लेकिन ये 400 मार्क्स ये आपके पास जो है क्वालिफाइंग मार्क्स है, जुड़ते नहीं है, पीछे 672 मार्क्स में से आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट कैलकुलेट होती है। बहुत ही बढ़िया सर। आगे देखो प्रिलिमिनरी एग्जाम की बात करें तो दो सेक्शन, जैसे मैंने आपको बताया, एक सर नॉन टेक्निकल और दूसरा टेक्निकल। नॉन टेक्निकल वाला देखोगे तो general knowledge and general science including the general knowledge of Rajasthan and its geography, economy and culture. तो ये जो सब्जेक्ट है ये काफी वास्ट सब्जेक्ट है, क्योंकि राजस्थान की हिस्ट्री अपने आप में बहुत वास्ट हिस्ट्री है, राजस्थान का कल्चर बहुत वास्ट कल्चर है, राजस्थान का इकोनॉमिक एस्पेक्ट वो तो चलो कोई बात नहीं, ठीक है, ठीक ठाक लेवल पर है, लेकिन राजस्थान की ज्योग्राफी, कल्चर और हिस्ट्री अपने आप में काफी वास्ट रहती है। तो यहां पर सबसे बड़ी बात यह है, इस सिलेबस को कवर आपको टाइमली कर लेना है, क्योंकि ये बहुत बड़ा चैलेंज रहने वाला है ये वाला सेक्शन, और इसमें भी क्वालिफाइंग मार्क्स आपके होने जरूरी है, ठीक है। अब यहां देखोगे तो कितना मार्क्स का है सर, 200 मार्क्स का आपका पूछा जाएगा और 200 मार्क्स दो घंटे आपको मिलेंगे इस पर्टिकुलर पेपर के लिए। तो सर सेक्शन वन मतलब प्रीलिम्स के अंदर दो पेपर होंगे, जिसमें से पहला पेपर आपका नॉन टेक्निकल वाला पोर्शन होगा, ठीक है सर। सेकंड पे आ जाइए सर, सेकंड हमारे पास होगा जो भी ब्रांच से आप बिलोंग करते हो, चाहे सर सिविल इंजीनियरिंग हो, मैकेनिकल हो, इलेक्ट्रिकल हो या फिर एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग के एस्पिरेंट्स हो, जो कि पंचायती राज के लिए बैठेंगे एग्रीकल्चर वाले, 240 सीटें उसके लिए भी हैं। तो यहां पर देखो, यहां पर आपका पेपर 200 मार्क्स का होगा और डेफिनेटली ये पेपर जो है 200 मार्क्स का, ये ऑब्जेक्टिव काइंड ऑफ पेपर ही रहने वाला है। प्रीलिम्स के अंदर दोनों पेपर आपके ऑब्जेक्टिव रहने वाले हैं, वस्तुनिष्ठ रहने वाले हैं, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव पेपर रहेगा दोनों जो प्रीलिम्स के होंगे, मेंस के पेपर टोटल रिटर्न आपके पास होंगे। तो 200 मार्क्स का है और साथ ही साथ दो घंटे मिलेंगे, मतलब प्रीलिम्स एग्जाम के लिए टोटल आपके पास दो पेपर, दो घंटे और 400 मार्क्स, ये आपका प्रीलिम्स का स्टेज रहने वाला है। इसमें से आपकी कट ऑफ यहां से निकलती है। सबसे पहली बात तो सर ये क्लियर हो गई, ठीक है सर। इसके बाद देखिए सेकंड एग्जाम जो हमारा मेंस का होगा, तो बहुत ही इलस्ट्रेटेड पैटर्न है, मतलब काफी लंबा पेपर चलता है ये। तो यहां पर देखो पेपर वन आपके पास सर हिंदी, पेपर वन आपका हिंदी रहेगा जो कि 100 मार्क्स का आपको यहां देखने को मिलता है। Second sir social aspect of engineering, तो sir social aspect of engineering में भी आपके पास 100 मार्क्स का देखने को मिलता है। सिमिलरली टेक्निकल नॉलेज जो भी सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, एग्रीकल्चर के हैं उनका सर 200 मार्क्स का एक पेपर, और टेक्निकल नॉलेज पेपर नंबर 2 ये भी आपका 200 मार्क्स का। तो चार पेपर आपको मेंस के अंदर देखने को मिलेंगे डेफिनेटली। और इंटरव्यू के अंदर सर हमारा 72 मार्क्स का आपका इंटरव्यू यहां पर रहने वाला है। सर पहले हम ये फोकस कर लेते हैं, मेन से पहले ये फोकस कर लेते हैं सर कि सर प्रीलिम्स एग्जाम जब हमारा होगा तो प्रीलिम्स एग्जाम का सिलेबस क्या रहने वाला है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है सर प्रीलिम्स एग्जाम को निकालना, क्योंकि वहीं पर सबसे बड़ा चैलेंज आपके पास है। मेंस में देखोगे तो मेंस में तो आउट ऑफ 600 आपके पास 400 मार्क्स का टेक्निकल है जिसमें आप अच्छा स्कोर करके निकाल सकते हो, ठीक है। उसके बाद सोशल एस्पेक्ट ऑफ इंजीनियरिंग भी आपसे हो जाएगा बाद में। हिंदी एक थोड़ा चैलेंज आता है इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स के लिए, लेकिन मुझे उम्मीद है कि जितने भी स्टूडेंट्स हैं आई थिंक हिंदी तो आप पढ़ के क्वालिफाइंग जितना मार्क्स आप ला सकते हो बेटर मार्क्स यहां पर लेके आ सकते हो। इसमें ज्यादा इश्यू नहीं आता है। मेन इश्यू आता है राजस्थान का जो करंट पूरा जीके आपको पढ़ना है वो काफी वास्ट हो जाता है। एक बार सिलेबस की तरफ देख लेते हैं सर कि देखो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में आपका जो कंपल्सरी पेपर है ये आपका जनरल और जीके साइंस का है। तो पेपर देखो सर कौन सा है, general knowledge, general science including general knowledge of Rajasthan, its geography, economy और कल्चर, साफ साफ दे रखा है। इसमें सबसे पहला पॉइंट सर, सबसे पहला हमारे पास करंट अफेयर्स। तो करंट अफेयर्स आपको पढ़ना है। करंट अफेयर किसके सर, स्टेट के, करंट अफेयर्स सर नेशनल के, करंट अफेयर्स सर इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस के, ठीक है। और नेशनल और इंटरनेशनल एजेंसीज के बारे में, उनकी क्या गतिविधियां हैं, क्या एक्टिविटीज हैं सर उसके बारे में, games, sports of state, national and international level. तो करंट अफेयर्स तो आपका हर लेवल का आने वाला है सर। इस राजस्थान स्टेट का भी आएगा, नेशनल इंडिया का भी आएगा सर, इंटरनेशनल करंट अफेयर्स क्या चल रहे हैं वो भी आपसे क्वेश्चन यहां पर पूछे जाते हैं। और ये जो जितने भी आपके पास सब्जेक्ट्स हैं इनके अप्रोक्सीमेटली इक्वल वेटेज ही रहता है। साथ में देखो सर यहां पर हिस्ट्री और कल्चर की जब हम बातचीत करेंगे तो सर हिस्ट्री ऑफ कल्चर में काफी इंपॉर्टेंट है landmarks in political and cultural history of India. तो जो बच्चे सोचते हैं कि यहां पर इंडिया की हिस्ट्री नहीं आती वो गलत है। यहां पर देखो इंडिया की हिस्ट्री भी आपको देखने को मिलेगी और साथ ही साथ राजस्थान की हिस्ट्री भी कंप्लीटली आपको यहां पर पढ़नी पड़ेगी, ठीक है। तो मेजर मॉन्यूमेंट्स और literary work, renaissance, struggle for freedom, national integration, उसके बाद history and culture of Rajasthan with special reference. अब यहां पर देखो राजस्थान की हिस्ट्री तो आपको पढ़नी है, उसके साथ साथ क्या पढ़ना है सर, मिडीवियल बैकग्राउंड को स्पेसिफिकली आपको देखना है, socio economic life and organisation के बारे में आपको देखना है sir, freedom movement and political awakening, जैसे आपका राजस्थान का यूनिफिकेशन वगैरह है, ठीक है, वहां से आप देखोगे। उसके अलावा पॉलिटिकल अवेकनिंग राजस्थान में कैसे हुई, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट जो बैटल्स हमारे पास है, जैसे हल्दी घाटी का युद्ध होता है, बहुत सारे बैटल्स आपके पास हैं, वो आपको पढ़ने पड़ेंगे सर। पॉलिटिकल इंटीग्रेशन किस तरह से हुए, यहाँ के डायलेक्ट्स एंड लिटरेचर, ये भी एक बहुत वास्ट सब्जेक्ट है, डायलेक्ट्स और लिटरेचर ऑफ राजस्थान, बहुत सारी डायलेक्ट राजस्थान में पाई जाती हैं sir. Music, dance and theatre, कौन से राजा थे जिनको म्यूजिक में इंटरेस्ट था, कौन कौन सी म्यूजिक की शैलियां होती हैं, स्कूल ऑफ अपने पास म्यूजिक कौन कौन से हैं, तो वो सारी चीजें यहां पर आपको पता होनी चाहिए। राजस्थान में हर एक तरह के डांसेस अलग अलग तरह के होते हैं, तो डांस और थिएटर भी। इसके साथ साथ religious belief, cult, saints, poet, ये सेंट्स, पोएट्स, वॉरियर सेंट्स, लोक देवता और लोक देवियां, ये भी हमें पता होना चाहिए, ठीक है। तो बहुत सारे लोक देवता फेमस है राजस्थान में, बहुत सारी लोक देवियां फेमस हैं, ठीक है। तो वो सारी बातें, उनकी लर्निंग्स, उनकी जीवनी के बारे में, वो सब चीजें आपसे यहां पूछी जाती है। साथ ही साथ हैंडीक्राफ्ट, उसके साथ साथ आप सबको पता है कि राजस्थान में त्योहार और मेले बहुत ज्यादा मनाए जाते हैं और उन सबका एक अच्छा सिग्निफिकेंस है, तो उसके बारे में भी चीजें आपसे पूछी जाती हैं। फेयर्स एंड फेस्टिवल्स, ठीक है, इसके बारे में उनके कस्टम्स क्या है, ड्रेसेस क्या है, ऑर्नामेंट्स क्या है, with special reference to folk and tribal aspects. तो यहां पर आपके पास ट्राइबल एस्पेक्ट, हमारे पास जातियां और जनजातियां बहुत सारी है राजस्थान के अंदर, तो उनके बारे में भी पूछा जाता है। तो यहां सिलेबस देख के आपको ऑटोमेटिकली समझ में आ रहा होगा सर कि ये सिलेबस इतना छोटा नहीं है, इतना आसान नहीं है। 200 मार्क्स में आपसे लगभग सब कुछ पूछ लिया गया है, ठीक है। जनरल साइंस में देखोगे तो यहां पर बेसिक अंडरस्टैंडिंग ऑफ साइंस यहां से पूछा जाता है। टेलीकम्युनिकेशन, सैटेलाइट, जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग होती है साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, वो बातें आपको यहां जनरल साइंस में पूछी जाएंगी। उसके बाद सर हमारे पास देखो कंप्यूटर्स के बारे में जो हार्डवेयर सॉफ्टवेयर हैं, मतलब एक बेसिक इंजीनियर को जो पता होना चाहिए वो सारी चीजें आपसे पूछी जाएंगी। रिगार्डिंग लैब्स के बारे में, सीएसआईआर मैनेजमेंट के बारे में जो नेशनल लैब्स हमारे पास हैं, एनवायरमेंट और पॉल्यूशन के बारे में भी चीजें आपसे पूछी जाती हैं इस पेपर के अंदर। इसके बाद सर इकोनॉमिक डेवलपमेंट, ठीक है, तो economic development with special reference to Rajasthan. आपको इकोनॉमिक्स पढ़नी है लेकिन उसको राजस्थान से रिलेट करके पढ़ना है और राजस्थान के रेफरेंस से आपको देख के चलना है। सर यहां पर देखो तो food and commercial crops of Rajasthan, agriculture based industry जो हमारे पास है, major irrigation and river valley projects, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से काफी क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। Projects for the development of desert and wasteland, definitely Rajasthan में बहुत बड़ा पोर्शन आपका डेजर्ट का है, रेगिस्तान का है, उसके रिलेटेड भी काफी क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। Indira Gandhi canal project very important again, क्योंकि वहां पर पानी को राजस्थान के अंदर इंदिरा गांधी कैनाल प्रोजेक्ट नहीं, बहुत सारे वाटर जो प्रॉब्लम है उसको सॉर्ट आउट किया है, तो इसके बारे में भी काफी पूछा जाता है। Growth and location of industry, industrial का रॉ मटेरियल कहां कहां से आता है, ठीक है, मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज कौन सी है, तो काफी सारी बातें फाइव ईयर प्लान्स के बारे में भी आपको पूछा जाएगा, ट्राइब्स और उसकी इकोनॉमी के बारे में पूछा जाएगा। तो इकोनॉमिक्स के बारे में कंप्लीट डिटेल के अंदर आपसे यहां पर बातें पूछी जा रही हैं, तो कंप्लीट डिटेल में ही आपको यहां पढ़ना है। उसके साथ साथ ज्योग्राफी एंड नेचुरल रिसोर्सेज के बारे में भी आपसे यहां पूछा जाएगा। और ज्योग्राफी में देखो क्या इंपॉर्टेंट है sir, physical feature of the world, important places, river, mountain, continents, oceans, ये वर्ल्ड लेवल की जितनी भी चीजें हैं ज्योग्राफी है वो भी आपको यहां पूछी जाएगी। ऐसा नहीं है सिर्फ राजस्थान की ज्योग्राफी, आपको वर्ल्ड लेवल की ज्योग्राफी पूछी जाएगी। आपको राजस्थान के जैसे अरावली माउंटेन रेंजेस है इसके बारे में आपसे पूछा जा सकता है, कौन सा पीक पे है उसके बारे में पूछा जा सकता है। तो बहुत सारी चीजें यहां पूछी जाती हैं आप लोगों को, ठीक है। Ecology and wild life of India, उसके बाद राजस्थान की फिजियोग्राफी, जैसे राजस्थान का क्लाइमेट, राजस्थान की वेजिटेशन, सॉइल एरियाज राजस्थान के कौन कौन से हैं, ठीक है। उसके बाद ह्यूमन रिसोर्स प्रॉब्लम क्या है पॉपुलेशंस की, नेचुरल रिसोर्सेज राजस्थान क्या है, एनिमल्स के बारे में, एनिमल रिसोर्सेज के बारे में, एनर्जी के बारे में। तो ये कंप्लीट डिटेल आपके पास सिलेबस की है, आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ये आपका जो नॉन टेक्निकल पेपर है, जो मैं आप लोगों के लिए कह रहा हूं कि सबसे चैलेंजिंग, अगर आप अदर स्टेट, क्योंकि इसमें अदर स्टेट स्टूडेंट भी अलाउड होते हैं, जैसे अगर बिहार के हो, एमपी के हो, कहीं से भी हो तो आप भी इसका फॉर्म भर सकते हो, लेकिन आप लोगों के लिए भी और राजस्थान के स्टूडेंट्स के लिए भी, क्योंकि हम हिस्ट्री वगैरह बहुत समय हो गया पढ़ते हुए, बहुत काफी टाइम हो गया कि आपने हिस्ट्री वगैरह छोड़ दी होगी शायद, राजस्थान की स्पेसिफिक बात कर रहा हूं, तो अगर आपने नहीं पढ़ रखा है, अगर आपको कोई बैकग्राउंड नहीं है इसके अंदर, तो बहुत ही कॉम्प्रहेंसिवली आपको पढ़ना पड़ेगा, काफी डिटेल में आपको इसको कवर करना पड़ेगा और समय डेफिनेटली लगता है यहाँ पर। इसके बाद देखो सिविल इंजीनियरिंग के आ जाते हैं, तो टेक्निकल मुझे लगता नहीं है टेक्निकल में बहुत ज्यादा आपको दिक्कत आएगी अगर मैं प्रीलिम्स की बात करूं तो, क्योंकि सारे सब्जेक्ट्स वही हैं जो आपने एसएससी JE के लिए कवर किए होंगे, या अभी आप आरआरबी JE को टारगेट कर रहे हो तो उसमें कवर कर रहे होंगे। मैक्सिमम सिलेबस आपका वैसा ही है, कुछ कमी है, ज्यादा नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले देखो sir, each portion has रफली इक्वल वेटेज, सभी पोर्शन का लगभग इक्वल वेटेज आपके पास रहता है। सबसे पहले sir engineering material and construction technology, ठीक है, तो बिल्डिंग मटेरियल जो हमारे पास होते हैं, बीएमसी की बात हो रही है या फिर सीटी की बात हो रही है, तो वो सारी बातें आप यहां पढ़ोगे, ठीक है। लेकिन इसमें जरूर ध्यान रखना कि वो सारे पॉइंट्स को भी यहां पर इंक्लूड किया गया है जो जनरली एसएससी के लेवल के बाहर के भी हैं। जैसे सर देखो planning and orientation of buildings के बारे में पूछा जाएगा, selection of site for construction for various type of building, तो कुछ टॉपिक्स आपको स्पेसिफिकली पढ़ने पड़ेंगे, पड़ेंगे अलग से। जैसे बॉन्ड्स इन मेसनरी तो आप पढ़ते ही हो सर, डीपीसी के बारे में पढ़ते हो, स्कैफोल्डिंग, अंडरपिनिंग, रैंकिंग, रैंकिंग, ये सब आप चीजें पढ़ते हो, floor, staircases, roof, doors and windows, requirements of fire protection, ventilation and air conditioning, acoustics के बारे में भी आपको अलग से पढ़ना है sir, building and highway material and their IS codal provision, बाकी stone, brick, timber, lime, cement, mortar, plain और रेनफोर्स्ड कंक्रीट, बिटुमिन और एस्फॉल्ट, ये सारी चीजें आपके बीएमसी और सीटी के अंदर डेफिनेटली कवर हो जाएंगी, ठीक है। तो बीएमसी प्लस सीटी, इसमें आपके पास ये टॉपिक पूरा कवर हो जाता है, ठीक है सर। इसके अलावा सर अगर मैं बात करता हूं सर्वेइंग की, तो सर्वे के अंदर एग्जैक्टली वही सिलेबस है जो नॉर्मली आपका एसएससी वगैरह का भी रहता है, कुछ अलग से कुछ भी नहीं है। जैसे देखो स्केल्स के बारे में, चेन, कंपास सर्वेइंग, उसके बाद लेवलिंग जो टेम्पररी और परमानेंट है, उसके बाद थियोडोलाइट एक इंपॉर्टेंट है, थियोडोलाइट का यूज, टैक्योमेट्री आपसे पूछा जाएगा, ट्रिग्नोमेट्रिकल एंड ट्रायंगुलेशन सर्वे के बारे में, ट्रेवर्सिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन रहता है सर यहाँ पर, कॉन्टूर्स एंड कॉन्टूरिंग, ठीक है, स्पेशल कंपाउंड कर्व्स, तो कर्व्स के बारे में भी आपसे पूछा जाएगा, एंड ट्रांजिशन कर्व्स यहाँ पर होगा, उनका सेटिंग आउट कैसे होता है, जो अलग अलग मेथड्स होते हैं आपके पास, फिर थ्योरी ऑफ एरर्स और सर्वे एडजस्टमेंट, और उसके साथ साथ computation of area and volumes. तो इसमें तो कुछ नया नहीं है, जो आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो या आरआरबी की तैयारी कर रहे हो उसमें लगभग सेम ही आप सर्वे पढ़ते हो, तो वैसा ही सर्वे पूरा यहां से पूछा जाने वाला है। सिविल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स की बात कर रहा हूं। इसके बाद सर सॉइल के अंदर और जियो टेक्निकल इंजीनियरिंग के अंदर इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है जो आपको अलग से पढ़ना पड़ेगा, एग्जैक्टली सब सेम है जो मैं पढ़ाता हूं आपको क्लासेस के अंदर। क्लासिफिकेशन की बात हुई, फील्ड आइडेंटिफिकेशन की बात हुई, प्रॉपर्टी हुई, स्पेसिफिक ग्रेविटी, वॉइड रेशियो, ठीक है, सॉइल की परमिबिलिटी हुआ, कॉम्पैक्शन हुआ, इसके साथ साथ सर बॉजिनेक्स की इक्वेशन हुई, न्यूमार्क्स का इन्फ्लुएंस चार्ट हुआ, ये सारी बातें भी हम लोग एग्जैक्टली पढ़ते हैं, कुछ भी इसमें डिफरेंस नहीं आने वाला है। सिमिलरली सर स्ट्रक्चरल मैकेनिक्स के अंदर ये आपके पास सोम है बेसिकली, ठीक है, ये बेसिकली आपका सोम का पार्ट है। अब सोम में देखो यहां पर स्ट्रेस स्ट्रेन तो आ ही रहा है sir, shear force bending moment diagram भी है, जहां पर चेंज है वहां पर एक बार देख लो। जो आप देखोगे सर यहां पर डिफ्लेक्शन भी साथ साथ आपसे पूछेगा, तो डिफ्लेक्शन भी पूछे, पूछने वाला है, सिंपली सपोर्टेड, फिक्स्ड और कंटिन्यूअस बीम का डिफ्लेक्शन भी यहां से आपसे पूछा जाएगा इस पर्टिकुलर टॉपिक के अंदर। उसके बाद स्टील स्ट्रक्चर्स के अंदर ऐसा कुछ भी नया नहीं है सर, स्टील में वही सारी बातें हैं, plate girder, roof trusses, welded joint, axially and eccentrically loaded, Grillage gusseted and slab based foundation और IS 800 के प्रोविजंस जो आपको यहां पर देखने को मिलते हैं, ठीक है। उसके बाद आरसीसी, आरसीसी का सिलेबस भी आपका एग्जैक्ट सेम है, बस कुछ चीजें आपको ध्यान रखनी है। अंडरग्राउंड वाटर टैंक, ओवरहेड और वाटर टैंक के डिजाइन को आपको बहुत अच्छे तरीके से पढ़ना है, क्योंकि ये आपके आगे चल के मेंस में भी काम आने वाले हैं, जहां पर मेंस में आपको डिटेल डिजाइन पूछी जा सकती है ओवरहेड टैंक की और वाटर टैंक्स की, तो उनको आपको बहुत बेहतर वे में यहां पर कवर करना है, ठीक है। तो ये वाली बात भी आरसीसी की बात हो गई sir. Fluid mechanics including hydrology and irrigation. अब फ्लूइड मैकेनिक्स में इन लोगों ने हाइड्रोलॉजी का पार्ट भी दे दिया है, जैसे आप यहां देख सकते हो सर कि इंजीनियरिंग हाइड्रोलॉजी, ठीक है। तो ये सिलेबस आपका रहने वाला, ये भी बिल्कुल सेम है जैसा आपका एसएससी का सिलेबस है, कुछ भी नया इसमें ऐड नहीं किया गया। पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग का मतलब है सर एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग जो आप बेसिकली पढ़ते हो, ठीक है, जो एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग पढ़ते हो सिविल वाले स्टूडेंट्स, उनके लिए ही बेसिकली है पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग। और इसके अंदर भी सब वही है आपके पास, सीवेज के बारे में और इसके साथ साथ सीवर के बारे में सर, ठीक है, और जो भी आपके पास वाटर है, वाटर रिक्वायरमेंट्स क्या है, वो सारी चीजें आपसे यहाँ पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग के अंदर पूछी जाती हैं। हाईवे एंड ब्रिजेस, इसमें एक बात जरूर ध्यान रखना कि सर जो ब्रिजेस वाला पोर्शन है, बेसिकली जो आरआरबी JE के स्टूडेंट है वो तो ब्रिजेस पढ़ते हैं, लेकिन एसएससी JE वाले एस्पिरेंट ब्रिजेस को नहीं पढ़ते हैं। तो यहां पर अगर आप इस, इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर रहे हो तो ब्रिज आपको बिल्कुल पढ़ के जाना पड़ेगा यहां पर। तो बाकी सब सेम है, जो मटीरियल हाईवे के होते हैं वो सारे सेम है, टेस्ट वैसे ही है, ठीक है, बाकी सारी बातें सेम है, बस ट्रैफिक इंजीनियरिंग के अंदर सर हमारे पास एक ब्रिज वाला पोर्शन जो है वो एड ऑन है, जो इस वाले में देखने को मिलता है। तो I think syllabus का आप स्क्रीनशॉट प्रॉपर ले सकते हो, हर एक स्लाइड के ऊपर रुक के आप इसका प्रॉपर स्क्रीनशॉट ले सकते हो और क्या-क्या सिलेबस सिविल वाले स्टूडेंट्स के लिए हैं आप इनको बढ़िया तरीके देख सकते हो। कुछ भी नया सिलेबस नहीं है, जैसे कि इसमें एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग नहीं है, ठीक है, सीपीएम पार्ट नहीं है, तो कुछ सब्जेक्ट नहीं भी हैं, तो वो भी आपको ध्यान रखना है कि अननेसेसरी नहीं पढ़ना है। जैसे आरआरबी JE वाले ऑटो कैड को पढ़ रहे हैं तो ऑटो कैड इसमें नहीं है, तो हमें उसमें एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं लगाना है। अर्थक्वेक, अर्थक्वेक इंजीनियरिंग सर इसमें नहीं है, ठीक है, तो बहुत सारे टॉपिक्स आपके नहीं भी हैं, इसलिए सिलेबस को बहुत ध्यान से और बारीकी से पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आ जाओ सर इलेक्ट्रिकल वाले स्टूडेंट्स के लिए, तो यहां पर देखो सर इलेक्ट्रिकल वाले स्टूडेंट जैसे इलेक्ट्रिकल सर्किट्स के बारे में आपको केसीएल, केवीएल जो बहुत ही बेसिक चीजें हैं, अगर आपको केसीएल, केवीएल लगाना आता है तो आप बहुत सारी चीजों को यहां पर बेसिकली समझ सकते हो। बेसिक इलेक्ट्रिकल का ही पार्ट है सर। नेटवर्क ग्राफ हो गया आपके पास, मेथड ऑफ सर्किट एनालिसिस हो गई, नेटवर्क जो थ्योरम्स हमारे पास है सर, है ना, उसके बाद नेटवर्क फंक्शंस आपसे पूछे जाएंगे। मतलब बहुत ही बेसिक जो आपने एसएससी के अंदर पढ़ा होगा वैसा का वैसा सारी चीजें आपको यहां पर इलेक्ट्रिकल सर्किट्स के अंदर पूछी जाती है। सिमिलरली सर फील्ड थ्योरी की बात करते हैं तो electrostatic and magnetostatics, electrostatic and electrical fields के बारे में आपसे पूछा जाएगा, मैक्सवेल की इक्वेशन और टाइम वेरिंग फील्ड्स, ये आप पूरा स्क्रीनशॉट ले सकते हो कि क्या-क्या आपके पास कंप्लीट सिलेबस है। तो यहां सिलेबस को एनालाइज करने का मतलब यह है कि आपको यहां पता होना चाहिए कि जो आप पढ़ रहे हो अभी तक उससे कितनी चीजें यहां पर डिफरेंट हैं और कितनी चीजें सेम हैं। जो चीजें सेम है उसको सेम तरीके से कंटिन्यू करो, लेकिन जो डिफरेंट डिफरेंट चीजें हैं उसको हाईलाइट करके अलग से आपको कवर करना है। इसके बाद देखो सर इलेक्ट्रिकल मटीरियल्स के बारे में, तो बहुत सारे मटीरियल है, permanent magnetic dipole, electronic behaviour of materials के बारे में पूछा जाएगा, क्लासिफिकेशन पूछा जाएगा कंडक्टिविटी के बेसिस पर, डाइलेक्ट्रिक्स के बेसिस पर और डाइलेक्ट्रिक एंड इंसुलेटिंग मटेरियल्स के बारे में भी आपसे यहां पर पूछा जाएगा। सिमिलरली सर मेजरमेंट भी यहां पर आएगा, मेजरमेंट भी अच्छा टॉपिक है सर आप लोगों के लिए। इलेक्ट्रिकल मेजरमेंट एंड इंस्ट्रूमेंटेशन, ये दोनों चीजें आपसे यहां पर पूछी जाती हैं। उसके बाद देखो सर यहां, उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन, तो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन जैसे बाइपोलर, बीजेटी, जेएफईटी, मॉसफेट ये आपके पास हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स यहां पर कवर होंगे जो कि लगभग आपके वैसे ही हैं जैसा आप नॉर्मल सारे एग्जाम्स में पढ़ते हो, ठीक है सर। इसके अलावा सर डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स, तो जितने भी स्टूडेंट डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स वाले हैं उनको भी यहां पर ये कवर करना है सर। सारे लॉजिक गेट्स क्या होते हैं, बुलियन एल्जेब्रास वगैरह क्या होती हैं सर हमारे पास, स्विचिंग सर्किट्स वगैरह क्या होते हैं, ये सारी बातें। सिमिलरली सर माइक्रो प्रोसेसर भी आपसे पूछा जाएगा, ये भी एक अच्छा खासा वेटेज है सिलेबस का। पावर इलेक्ट्रॉनिक्स जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आप लोगों के लिए रहता है, और कंट्रोल सिस्टम, ठीक है। तो वो सारे टॉपिक्स हैं जो यूजुअली आप कवर करते हो, control system, power electronics, micro processor, digital electronics, electronics and communication, measurement भी सर आपसे पूछा गया है, इलेक्ट्रिक मटेरियल्स पूछा गया है, field theory, electrical circuit, generally basic electrical की बात आप यहां कर रहे हो, तो सारे टॉपिक्स आपके पास यहां पर इलेक्ट्रिकल वाले स्टूडेंट्स के लिए वैसा ही है। तो टेक्निकल सिलेबस को देखकर थोड़ा मोटिवेशन अंदर से आ रहा होगा कि हाँ सर ये तो हमारे कवर करने लायक हैं और डेफिनेटली हम इस एग्जाम को यहां पर क्रैक कर सकते हैं जस्ट ऑन दिस बेसिस। अब आगे देखो सर, इसके अलावा सर आपके पास इलेक्ट्रिकल मशीन्स जो कि बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है सर, इलेक्ट्रिकल मशीन्स भी आपसे यहां पर पूछा जाएगा। और लास्ट में पावर सिस्टम, ठीक है, पावर सिस्टम भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके पास रहता है। लेकिन इसमें यहां पर देखो sir switch gear and protection वाली बातें भी आपसे पूछी जाएंगी, ये भी स्पेसिफिकली यहां पर मेंशन किया गया है आप लोगों के लिए। तो पावर पावर सिस्टम हो गया, इलेक्ट्रिकल मशीन हो गई, तो इलेक्ट्रिकल वाले स्टूडेंट के लिए ये 10 सब्जेक्ट रहने वाले हैं sir. Power system, electrical machines, control system, power electronics, micro processor, digital electronics, electronics and communication जो उसी के अंदर आ रहा है, electrical measurement, electrical material, field theory and electrical circuit. अब मैकेनिकल वाले स्टूडेंट के लिए आ जाते हैं सर, सबसे इंपॉर्टेंट आपका टोम, मतलब थ्योरी ऑफ मशीन्स। तो सर ये हमारे पास यहां पर है, काइनेमेटिक्स पेयर, ये सब चीजें आपसे यहां पर पूछी जाती है। टाइप ऑफ गवर्नर्स क्या है, गवर्नर एफर्ट क्या है, पावर क्या है, ठीक है, लॉन्गिट्यूडनल और ट्रांसवर्स एंड टॉर्शनल हमारे पास वाइब्रेशंस क्या क्या होती हैं, वो सब आपसे पूछा जाएगा। सोम दूसरा आपसे पूछा गया है सर। सोम देखो जो सिविल वाले स्टूडेंट है और मैकेनिकल वाले स्टूडेंट है, उन दोनों में कोई बहुत ज्यादा अंतर नहीं है, ठीक है, दोनों में बहुत ज्यादा अंतर नहीं है। बस यहां पर स्पेसिफिकली सर आपके पास लैमिनेटेड और कॉइल स्प्रिंग के बारे में आप लोगों को यहां पर स्पेसिफिकली बताया गया है, सिविल वालों को वो स्पेसिफिकली नहीं बताया गया। सिविल वालों में अगर आप देखोगे सोम के सिलेबस को, तो सर यहां पर आप लोगों के पास लैमिनेटेड के बारे में स्पेसिफिकली नहीं बताया गया, ठीक है। लेकिन यहां मैकेनिकल वालों के लिए ये वाला जो टॉपिक है स्प्रिंग्स वाला, ये आपके लिए स्पेसिफिकली अलग से बताया गया, ठीक है। तो ये चीज को आपको ध्यान रखना है। मटेरियल साइंस डेफिनेटली बहुत बड़ा सब्जेक्ट है आप लोगों के लिए। मटेरियल साइंस का हर एक पोर्शन यहां पर आपसे पूछा जाएगा। मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेसेस के बारे में भी, इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग एंड मैनेजमेंट, उसके बाद थर्मोडायनामिक्स जो बहुत ही कंसेप्चुअल और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। उसके बाद सर आपका हीट ट्रांसफर, हीट ट्रांसफर टॉपिक भी पूछा जाता है। एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग ये भी आप लोगों से यहां पर पूछा जाएगा, और फ्लूइड मैकेनिक्स, ठीक है, फ्लूइड मैकेनिक्स भी आपसे यहां पर पूछा जाएगा। अब देखो एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग में क्या लिखा हुआ है sir, basics of air and refrigeration cycles, vapour compressor, refrigerator, ये सारी बातें, ठीक है। तो I think हो सकता है हेडिंग थोड़ी गलत हो गई हुई यहां पर जो notification अंदर है, बाकी पूछा आपको एयर कंडीशनिंग के बारे में ही जा रहा है। Fluid mechanics and turbo machines के बारे में भी आपसे यहां पर पूछा जाएगा। सिविल वालों के लिए आई थिंक हाइड्रोलिक मशीन्स जो हैं वो आपके सिलेबस में नहीं है, तो बहुत सारी चीजें आपके सिलेबस में नहीं भी है, वो आपको यहां पता होनी चाहिए। पावर जनरेशन के बारे में भी आपसे सर यहां पूछा जाएगा। तो ये दस टॉपिक हैं मैकेनिकल वाले स्टूडेंट्स के लिए, जिसमें power generation, fluid mechanics sir, उसके बाद एयर कंडीशनिंग के बारे में, heat transfer, thermodynamics, industrial engineering, manufacturing, material science, SOM और टोम, ये सारे टॉपिक्स आपसे यहां पूछे जाएंगे। एग्रीकल्चर वाले स्टूडेंट हमारे जो हैं उनमें सर्वे, लेवलिंग और लैंड डेवलपमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहां से काफी क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। Soil and water conservation, very nice, बहुत ही बढ़िया टॉपिक है सर ये भी। इरिगेशन के बारे में भी आपसे पूछा जाता है यहां पर, तो इरिगेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट और वास्ट टॉपिक यहां रहने वाला है। उसके बाद फार्म पावर एंड मशीनरी, ठीक है, फार्म पावर एंड मशीनरी ये भी आपका देखने वाला है। एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग के अंदर ऑल्दो कंपटीशन बहुत हाई नहीं है, क्योंकि बहुत कम बच्चे होते हैं जो एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग से बेसिकली जिनके पास डिग्री होती है, एलिजिबल होते हैं, तो जितने भी एग्रीकल्चर वाले स्टूडेंट हैं डेफिनेटली आपको ये फॉर्म जरूर भरना चाहिए। एग्रीकल्चर प्रोसेसिंग के बारे में, farm electrification and rural housing और रिन्यूएबल एनर्जीज, ये सारे टॉपिक्स आपके पास यहां पर कवर आपको लोगों को करने हैं। जो कंप्लीट सिलेबस है उसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। हर एक बात मैंने आपको सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और एग्रीकल्चर वाले स्टूडेंट को बता दिया है। सर किस तरीके से क्या कंप्लीट रोड मैप हमारे पास यहाँ रहना चाहिए। सबसे पहला फोकस आपको रखना है सर यहाँ पर सिलेबस कंप्लीशन के ऊपर, कि हमें सिलेबस टाइमली कंप्लीट कर लेना है। अब सिलेबस कंप्लीशन में सर दो पोर्शन आते हैं सर, एक आपके पास टेक्निकल सब्जेक्ट्स और एक आपके पास राजस्थान जीके और नॉन टेक्निकल जो हमारा पार्ट है। टेक्निकल पोर्शन में आपको हमेशा ध्यान रखना सबसे पहले जितने भी हाईली वेटेड सब्जेक्ट्स हैं, और ना सिर्फ हाईली वेटेड, इसके साथ साथ जितने भी कॉमन सब्जेक्ट्स हैं जो कि आपके दूसरे एग्जाम्स में भी आ रहे हैं, क्योंकि ऐसा बिल्कुल नहीं होगा कि जो स्टूडेंट है वो सिर्फ और सिर्फ RPSC AEN की तैयारी कर रहा है। बहुत सारे स्टूडेंट नेक्स्ट ईयर वाले एसएससी जेईएन की तैयारी कर रहे होंगे, बहुत सारे स्टूडेंट अभी आरआरबी जेईएन जो आया उसकी तैयारी कर रहे हैं, बहुत सारे student R triple R S M S S B का जो जेईएन आने वाला है उसकी तैयारी भी करेंगे। तो मल्टीपल एग्जाम्स को आप टारगेट करना चाहते हो तो मल्टीपल एग्जाम को टारगेट करने का एक ही तरीका है कि सर ये जो कॉमन वाला पार्ट है, इस कॉमन वाले पार्ट को एनालाइज करो, और कॉमन वाले पार्ट में आपके लिए हमेशा आपको मिलेगा टेक्निकल सब्जेक्ट्स। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि टेक्निकल सब्जेक्ट्स के ऊपर कमांड होना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर टेक्निकल सब्जेक्ट्स को आप बहुत अच्छे से कवर कर लेते हो तो ध्यान समझना, अगर मैं प्रीलिम्स की बात करूं तो प्रीलिम्स में सर 200 मार्क्स का राजस्थान जीके वगैरह है और 200 मार्क्स का आपके पास यहां टेक्निकल रहता है, ठीक है, ये राजस्थान जीके है और 200 मार्क्स का आपका टेक्निकल रहता है। अब अगर आप इतनी आपकी कमांड है कि 200 में से अगर आप 160 प्लस यहां स्कोर कर पा रहे हो और इसमें सिर्फ क्वालिफाइंग मार्क्स भी अगर आप ले आते हो, मतलब 40 प्लस मार्क्स भी ले आते हो, इसके बाद भी आपके टोटल मार्क्स हो जाते हैं 200 और ये कट ऑफ से तो काफी ऊपर चले जाएंगे। बात क्लियर है, ये कट ऑफ से काफी चले जाते हैं। तो सिर्फ टेक्निकल की आपकी एक्यूरेसी और टेक्निकल के आपके नॉलेज के बेसिस पर भी आप इसका प्रीलिम्स एग्जाम बहुत आराम से निकाल सकते हो। और उसके बाद मेंस में तो मैक्सिमम टेक्निकल ही है, सिर्फ हिंदी और सोशल एस्पेक्ट अलग वाला है, तो किया जा सकता है, डुएबल है along with all the examination जो आप ट्राई कर रहे हो। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या करना पड़ेगा सर, स्टार्ट अर्ली, जल्दी शुरू करना पड़ेगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले जो शुरू करेगा वो पहले कंप्लीशन तक पहुंचेगा, तो वेट आपको नहीं करना है। सिलेबस को एनालाइज करो, इसके अलावा जो भी एग्जाम आप देख रहे हो उस एग्जाम को एनालाइज करो। अगर एक बार आपने सारे सिलेबस को एनालाइज करोगे आपको बस ये दिखेगा कि टेक्निकल सब्जेक्ट जो हमारे पास हैं वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उस पर आपकी कमांड होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, तो I think सारी बातें यहाँ पर बिल्कुल क्लियर हो चुकी हैं एग्जाम पैटर्न के बारे में, और उसके साथ साथ सर हमारे पास क्या आपको किस तरह से इसमें पढ़ाई करनी है इस पर्टिकुलर एग्जाम के लिए। कोई भी अगर आपको क्वेरी आ रही है तो आप मेरे ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़ सकते हो, और उसके साथ साथ मुझे आप यहाँ पर वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी कमेंट करके बता सकते हो। ये मेरा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है, और कमेंट कमेंट बॉक्स में भी कमेंट करके बता सकते हो कि कितने एक्साइटेड हो आप इस पर्टिकुलर वैकेंसी के लिए। मिलते हैं ऐसे किसी खूबसूरत से वीडियो में। Till then keep learning, keep rocking. Thank you so much.